नमस्कार, मंथन कार्यक्रम में एक बार फिर आपका स्वागत है। पिछले पाँच आठ वर्षों में जिन नेताओं ने अपनी प्रतिभा, अपनी मेहनत, अपने संघर्ष से हमेशा चर्चा में बने रहने का काम किया है, उनमें azad samaj party के अध्यक्ष चंद्रशेखर भी एक है। इस मंथन कार्यक्रम में इस वक्त हमारे साथ चंद्रशेखर हैं, जिससे 2024 के लोकसभा चुनाव में चर्चा की जाएगी। जिनसे चंद्रशेखर जी आपका बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
अब मेरा पहला सवाल यही है कि आप नगीना से लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं
जी। मैं नगीना से लोकसभा 2024 का आम चुनाव लड़ रहा हूँ,
इंडिया गठबंधन से।
मेहनत के गठबंधन से।
हाँ,
मेहनत के गठबंधन से।
मैं ये कह रहा हूं कि पिछले चुनाव में विधानसभा में अखिलेश यादव के पास आप गए और बड़ा नाराज होकर सीटों पे चले आए थे, इस बार बड़ा जल्दी जल्दी मान गए।
जी। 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 नहीं, देखिए बात यह है, मैं पिछली बार क्यों गया? मैं इसलिए गया क्योंकि उत्तर प्रदेश में जो नौजवान, किसान, महिलाएं, तमाम जो वर्ग के लोग हैं वो परेशान थे और उनकी परेशानी को हम लोग जब नेतृत्व करते हैं तो समझते हैं। तो मैं इसलिए गया कि भारतीय जनता पार्टी को कहीं से भी कोई मौका ना मिले दोबारा से सरकार में आने का, क्योंकि वो सरकार में रहेंगे तो कमज़ोर वर्गों के लोगों को बड़ा नुकसान होगा। और फिर आपने देखा हाथरस जैसी घटनाएं हमने देखी, वो इतना दर्दनाक था, सभी मीडिया के साथियों ने भी दिखाया कि किस तरह से एक बच्ची को रेप, हत्या के बाद और फिर कचरे की तरह जला देना। इसलिए मैं नहीं चाहता था कि पाँच साल ही अन्याय सहना पड़े, इसलिए मैं गया। मेरा कोई निजी अपना कोई व्यक्तिगत फ़ायदा नहीं था। वो नहीं बन पाया तो फिर मैंने अपना काम करना शुरू कर दिया। मैं एक ऐसा आदमी हूँ जिसकी 2022 में जमानत जब्त हुई। जिस दिन जमानत जब्त हुई फिर मैंने उस दिन से ये तय कर लिया कि इस अपमान को सम्मान में बदलना, इसलिए मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। और अब मैं फील्ड में मेहनत कर रहा हूँ और हमारा गठबंधन मेहनत से है, क्योंकि जब एक गरीब का बेटा उठ के खड़ा होकर आता तो उसको रोकने के लिए बहुत सारी परेशानियां सामने होती हैं। और आजकल की राजनीति जो है, जहाँ धन बल भी बहुत मजबूत है, मीडिया और तमाम तरह के साधन संसाधन लगते हैं, वहाँ किसी गरीब के बेटे को आगे बढ़ने के लिए बहुत कठिनाइयाँ होती हैं। तो मैं माना भाई हूँ, मेरा प्रयास है कि हमारे आंदोलन की आवाज़ बने और जिस आवाज़ को जैसे आज हम आपके प्लेटफॉर्म पर रख रहे हैं, वैसे ही हम पार्लियामेंट में जाके अपने लोगों के हितों के लिए बोलें और जो उनका हिस्सा बैठता है उसको सरकार से लेने का काम करें।
चंद्रशेखर जी, अभी जो चुनाव, एक उपचुनाव हुआ 2023 में, उसमें आपने जयंत चौधरी के साथ गठबंधन किया और मुजफ्फरनगर की वो सीट आप उपचुनाव में जीतने में वो कामयाब हुए। तो कहा यह जा रहा था कि जयंत चौधरी से आपके रिश्ते ज्यादा अच्छे हैं और समझ ज्यादा अच्छी है और आपके समीकरण भी ठीक है। जयंत छोड़ के चले गए, इसकी जानकारी आपको दी?
मुझे जानकारी थी।
और ये दी कि इधर आओ।
हाँ, उन्होंने मुझसे ये भी कहा, उन्होंने मुझसे, उन्होंने मुझे जानकारी भी दी और उन्होंने मुझे बताया भी। हमारे रिश्ते अच्छे हैं और क्योंकि हम एक क्षेत्र से आते हैं और चौधरी चरण सिंह जी को मैं नेता मानता हूं, क्योंकि मैंने उनका व्यक्ति, व्यक्तिगत व्यक्तित्व देखा है कि वो कितने व्यक्तित्व के धनी थे और कितना साधारण प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद भी वो किसानों की लड़ाई लड़ने के लिए थाने चले जाते थे। ये एक बहुत बड़ी, आज तो एक कल्पना भी नहीं हो सकती आज के प्राइम मिनिस्टर से ऐसे नहीं।
और पूर्व प्रधानमंत्री में रहते हुए उनका जब निधन हुआ तो अकाउंट में तीन सौ रुपए थे।
ये, ये बहुत बड़ी बात है मेरे जैसे लोगों के सीखने के लिए। यही हिम्मत देती है कि जब चौधरी चरण सिंह जी जैसे शख्सियत जो गांव से निकल के प्रधानमंत्री बन सकते तो हमें भी मेहनत करनी चाहिए राजनीति में कामयाब होने के लिए। तो मुझे उन्होंने बताया और मैंने उनसे कहा कि आप जो भी डिसीजन लेना चाहें आप उसके लिए स्वतंत्र हैं। उन्होंने मुझसे भी कहा कि अगर आप कहो तो मैं वार्ता करूं, तो मैंने उनको मना कर दिया कि मैं सुविधा की राजनीति नहीं करता। अगर यही राजनीति करनी हो तो 2018 में मेरे पास अवसर थे कि मैं इस काम को कर लेता। मैं एमपी एमएलए बनने के लिए नहीं लड़ रहा हूँ। जो आदमी सोलह सोलह महीने जिसने जेल काटी हो, लाठियाँ खाई हो, एनआरसी के आंदोलन जिसके पैरों के नखून खींच ले गए हों, जिसको लटका के लाठियों से पीटा गया हो, उसने जिसने अपनी ज़िंदगी दांव पे लगाया, जिस पर चार चार गोली चली हो, वो सुविधा की राजनीति करेगा तो फिर डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर, मान्यवर काशीराम साहब, शहीद आजम भगत सिंह, जो संघर्ष हमारे सामने है वो तो बेकार हो जाएगा। फिर हमने क्या सीखा उनसे? तो हमने तो उन्हीं से सीखा और उस काम को हम सड़कों पे कर रहे हैं। हम मेहनत करना जानते हैं और मेहनत मजबूती से कर रहे हैं। जयंत जी को बधाई, उनका, उन्होंने जो निर्णय लिया वो बहुत सोच समझ के उनकी पार्टी के हित में लिया होगा।
देखिए, जयंत जी तो चले गए। बहरहाल मैं इसलिए कि मुझे पता था कि आपके उनके रिश्ते हैं और आपको पता था कि वो एनडीए पाला बदल रहे हैं। आप इसको इंडिया गठबंधन के लिए, उत्तर प्रदेश में विपक्षियों के लिए एक झटका नहीं मानते कि हर तरफ जो भी समीकरण है वो भारतीय जनता पार्टी ने अपने पक्ष में मजबूत कर लिए?
देखिए, मैं झटका तो जरूर मानता हूं, क्योंकि एक वोट से भी अगर कोई हार जाएगा तो सदन से बाहर रहेगा। लेकिन मैं ये भी मानता हूं कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी दबाव, साधन, सहयोग और दंड की राजनीति कर रही है, ये बड़ी खतरनाक है। बहुत सारे लोग सुविधा में जाते हैं, बहुत सारे लोग डर के जाते हैं और बहुत सारे लोग भविष्य के खतरे को देख के जाते हैं। ना मेरे पास खोने कुछ है, ना मुझे इसकी परवाह है।
रावण जी, मैं जो है बाबा साहब आजाद, आ, मैं चंद्रशेखर जी ये मैं आ, कहना चाह रहा हूं कि मैं बाबा साहब अंबेडकर के जन्मदिन के मौके पर, पुण्यतिथि के मौके पर, मान्यवर कांशीराम के पुण्यतिथि के मौके पर या जन्मतिथि के मौके पर मैंने हमेशा से दलितों के बीच या उस शोषित जनता जिसकी आवाज़ उन्होंने बुलंद की, मैं उन पर कार्यक्रम करता हूँ।
आजाद
और जब मैं कार्यक्रम करने जाता हूं तो बड़ी संख्या में वहां लोग रहते हैं, चाहे लखनऊ से करूं, चाहे दिल्ली के बाबा साहब अंबेडकर के घर से जो अब उसमें बदल गया, वो लोग, हाँ, वो लोग कहते हैं कि चंद्रशेखर वोटों का बंटवारा कर रहे हैं, बावन मेश्राम वोटों का बंटवारा कर रहे हैं और ये लोग mayawati को कमजोर करके भारतीय जनता पार्टी को फायदा पहुंचाने का काम करते हैं।
छब्बीस अलीपुर रोड।
ये आरोप आप पर वो लोग लगाते हैं।
तो अच्छा लगा देता हूँ, इसका मतलब मुझे जानने तो लगे हैं ना भाई। आप देखिए ना, 140 करोड़ की जनता में से कोई आदमी अगर अपनी पहचान बनाता है, जिसके लिए मीडिया भी कहे कि भाई विपक्ष कह रहा है, तीस तीस साल पुरानी राजनीति, चालीस चालीस साल पुरानी राजनीति वाले लोग अगर ये कह रहे हैं तो इसका मतलब चंद्रशेखर ने अपनी हैसियत बनाई है ना।
नहीं जान,
रही बात वोट काटने की, आपको याद होगा मैं राजस्थान चुनाव लड़के, आप डिटेल एक बार देख लीजिए राजीव भाई, चौहत्तर चौहत्तर हजार वोट हमारे सिंबल पर मिले हैं azad samaj party को जी।
नहीं नहीं देखिए, मैं आगे कहने वाला था ये बात।
तो मैं आ, मैं मैं एक बार इसको वो कर दूं, कंप्लीट कर दूं।
राजस्थान
मैं आरोपों से नहीं डरता हूं। जब बाबा साहब तमाम पार्टियों के होते, बाबा साहब ने पार्टी बना के अपने लोगों की लड़ाई लड़ी, सब लोगों ने उनके ऊपर आरोप लगाए, वो उन्होंने किसी की नहीं सुनी क्योंकि उनको अपने लोगों के हितों से प्यार था। जब काशीराम साहब ने आंदोलन चलाया, सब लोगों ने उन पर आरोप लगाए, उनको बेइज्जत किया, उन्होंने किसी को नहीं सुना। जब मेरे रास्ते बंद कर दिए गए तो मान्यवर काशीराम साहब का एक स्लोगन है कि मुर्दा लोग मिशन नहीं चलाते और जिंदा लोग मिशन को रुकने नहीं देते। मैंने अपनी जिम्मेदारी अदा की। हमारे ऊपर महापुरुषों का कर्ज है। आज जो कुछ हमें मिला है वो बाबा साहब अंबेडकर के संविधान से मिला, उनके संघर्ष से, उनके चार चार बच्चों की कुर्बानियों से मिला है। तो हम उस कर्ज को उतारे बिना चैन से नहीं सो सकते। इस कर्ज को उतारने के लिए हम ये आंदोलन चला रहे हैं, क्योंकि हम आंदोलन को रुकने नहीं देंगे। आंदोलन मजबूत होगा, बहुत नेता पैदा होंगे, बहुत ताकत बढ़ेगी, बहुत अधिकारों पर चर्चा होगी। आज चर्चा कहाँ होती है? आप बताओ, स्कॉलरशिप पर चर्चा होती है क्या? आप बताओ, हॉस्टल पर चर्चा होती है क्या? आरक्षण को जिस तरह खत्म कर रही भाजपा, इस पर चर्चा होती है क्या? बताओ, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के बच्चे सड़कों पर बैठे नहीं बैठे हैं क्या? बताओ, पुलिस भर्ती में घोटाला हुआ नहीं हुआ क्या? तो जो जब नेता नहीं होता, काशीराम साहब कहते थे जिनका दल नहीं होता उनमें बल नहीं होता, और जिनके पास बल नहीं होता उनकी समस्याओं का हल नहीं होता। तो हमें अपनी समस्याओं का हल कौन करेगा हमारी? तो हमें तो खुद ही बनना पड़ेगा जो कुछ बनना पड़ेगा, और हम नहीं लड़ेंगे तो कौन लड़ेगा हमारी लड़ाई? अगर सब इतने अच्छे होते तो आज हमारे साथ ये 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 अन्याय होता हमारे साथ। मध्य प्रदेश में अभी दो दिन पहले शिव मंदिर में जाने पे वाल्मीकि समाज के लोगों को पीटा गया। आज भी देश में छुआछूत गैर बराबरी जारी है। और फिर पहले सफाई का काम हमारी जिंदगी में लिख दिया था कि हम दलित समाज के लोग सफाई काम करेंगे। बाबा साहब ने उसको बदल के हमें कलम की ताकत दी। वो कलम की ताकत छीन के उस सफाई की नौकरी को प्राइवेट कर दिया भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने, कि संविदा ठेकेदारी, कि जिससे सात हजार आठ हजार रुपये हमें गंदगी में घुसना पड़े। ये जुल्म क्यों हमारे साथ? जब देश आजाद नहीं हुआ था राजीव भाई, तो हमारे साथ बहुत सारी पाबंदियां थी। आप मुझे बताओ कि देश की आज़ादी के साथ हमें क्या मिला है? क्या हमें नौकरी मिली? क्या हमें रोजगार मिला? क्या हमें घर मिले? क्या हमें जमीन मिली? कैसे हम लोग सर्वाइव करें इस देश में? क्या हम भूखे नंगे रहेंगे सारी उम्र?
जिन लोगों ने आजादी के साथ बहुत सारे सपने थे, वो सपने कब पूरे होंगे? आज क्या सब लोग खुशहाल है?
संविधान के साथ ही आपको पंद्रह फीसदी आरक्षण नौकरियों में मिला, इसके बाद शिक्षा में आरक्षण मिला।
वेरी गुड, ठीक है,
आपके, आपको ऊपर देखिए दो चीजें हैं, नौकरी मिलना या आर्थिक रूप से सशक्त होना और सामाजिक रूप से सशक्त होना, ये दो चीजें हैं, ये मैं मानता हूं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
और अभी उसमें पीछे है देश, वो, वो सामाजिक शक्ति देने।
किन की वजह से पीछे? मेरी वजह से? कुर्सी पे कौन बैठा है आप बताओ? आज भी अगर मूछे रखने पे, घोड़ी बैठने पे हत्या होती है, इसके लिए जिम्मेदार कौन है? अभी बाबा साहब की मूर्ति छूने पे एक रामपुर में, रामपुर मिल्क में सर में गोली मारी गई, बताइए आप महिलाओं को लाठियों पीटा का कौन जिम्मेदार है?
लेकिन आप
फिर आप कह रहे हैं सामाजिक गैर बराबरी अभी जारी है नहीं, आप इस बात को स्पष्ट करके बताओ। क्या घोड़ी पर रोकने पे आज भी एक आईपीएस को राजस्थान में परमिशन लेनी पड़ी, लेनी पड़ी घोड़ी पर बैठने के लिए? आप मुझे बताओ, आईपीएस बन के भी हैसियत नहीं बदली हमारी। और आर्थिक गैर बराबरी आपने कहा पंद्रह परसेंट आरक्षण मिला, तो आप मुझे बताओ पिचासी परसेंट लोग क्या करेंगे? अगर उन पे, उन पे तो प्राइवेट जॉब भी नहीं है, उन पे जमीन भी नहीं है, तो वो भूखे मरे। क्या किया आर्थिक तरक्की के लिए सरकार ने हमारी? हमारा हम जो टैक्स देते हैं हमारी आबादी के हिसाब से पिचासी परसेंट लोग, वो टैक्स का पैसा हमारे ऊपर क्यों नहीं लगता? आप जाके देखो सरकारी स्कूलों में पशु घूम रहे हैं, हमारी जो थोड़ी बहुत खेती है उसमें पशु घूमते हैं, कोई कहने वाला नहीं उत्तर प्रदेश में।
देखिए, आप ज, मैंने आपका शुरुआती आपका परिचय जो दिया वो कहा कि आप जमीन पर रहते हैं, आप संघर्ष करते हैं, आप तमाम जगहों पर पहुंचते हैं। अब आप, मैं उस पर आता हूं राजस्थान और मध्य प्रदेश में, मैं दोनों राज्यों में गया था और मैं मानता हूं कि आपके उम्मीदवार कई जगह बहुत मजबूत स्थिति में, दो जगह मुझे जहां तक याद है दूसरे स्थान पर थे, दस जगह तीसरे स्थान पर आए थे।
जी।
लेकिन एक बात आपको माननी पड़ेगी कि उसी मध्य प्रदेश और राजस्थान में एक समय bsp तीसरी सबसे मजबूत पार्टी थी और आपकी एंट्री के बाद bsp को वहां कई सीटों पर इस तरह के आपके उम्मीदवार भारी पड़े।
जी,
कई जगह ऐसा भी देखा और कई जगह bsp के भी जीते।
मैं सच कहूंगा तो झगड़ा करवा दोगे आप मेरा।
नहीं नहीं, आप बोलिए सच।
आप बताओ 2014 में, 2007 में उत्तर प्रदेश में पूर्ण बहुमत की सरकार बनी थी, 2014 में जीरो क्यों आई? चंद्रशेखर तो नहीं था ना तब। 2017 में अट्ठारह सीटें क्यों आई? चंद्रशेखर नहीं था ना। 2019 में 10 सीटें क्यों आई अलायंस करके भी? चंद्रशेखर नहीं था ना। मैं आपको फिर कह रहा हूं, जो काम करेगा समाज में रहेगा, समाज उसका ही साथ देगा। हमारे नए सिंबल पे जो कि 10 दिन पहले अलॉट होता है, चौहत्तर हजार वोट मिलना आप छोटी बात मत समझिए। जहां धनबल की राजनीति हो, पैसे वाले लोग हैं, तमाम पार्टियां, वहां हम अगर 10 सीटों पे तीसरे नंबर पे हैं तो ये हमने मेहनत करके कमाया, हमने संघर्ष किया, लाठियां खाई, जेलें काटी। अगर हम 2 सीटों पे दूसरे नंबर पे हैं और बसपा का प्रत्याशी अगर हमारे वोट नहीं काटता,
अब आप ये कहने लगे कि बसपा का प्रत्याशी आपका वोट काट।
आंकड़ों पे देख लो भाई।
रहा है।
आप आंकड़ों पे देख लो, मैं झूठ कह रहा हूं क्या?
नहीं, मैं जानता हूं तभी मैंने कहा।
मैं दो सीटें आपको बता देता हूं जहां से रोहतास जी लड़े, बानसूर आप चेक करा लो, बसपा के प्रत्याशी ग्यारह हजार वोट मिले, हमारा प्रत्याशी सात हजार से हार गया। वो किसका वोट था जो बसपा को मिला?
लेकिन एक बात तो है, आपकी ये सक्रियता, आपका अलग बनना, ये लोकतंत्र में सबको ये आजादी है। और बावन मिश्राम जिन उनका संगठन बामसेफ जिसके वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, तो मैं जाता रहता हूं, जो दोनों लोगों की सक्रियता से नुकसान किसका?
जी।
नुकसान तो अकेले बहन जी का, bsp का।
अच्छा ये बताओ कि हम लोग गुलाम हैं? मैं पढ़ा लिखा वकील हूं, मुझे नहीं पता समाज का किस चीज में। बाबा साहब ने कहा जब वोट का अधिकार दिला, आज मैंने रानी का पेट चीर दिया, राजा बैलेट बॉक्स से तैयार होगा, आपकी वोट से तैयार होगा। अब क्या हो रहा, कहां से हो रहा राजा तैयार? अब तो बहन जी ने कह दिया कि भाई हमारे परिवार का ये आदमी जो विदेश में पढ़ के आया ये करेगा सेवा। अब आप इसके पीछे झंडा उठा के चलो, क्यों चलेगा समाज? समाज उसके साथ जाएगा जो काम करेगा। मैंने तो अभी सुरक्षा उनको मिली, मैंने बधाई दी उनको। मैं किसी का नुकसान थोड़ा ही चाहता हूँ, मैं अपने ऊपर गोली खा सकता हूँ, लेकिन मैं समाज के किसी व्यक्ति का नुकसान नहीं चाहता, इसलिए मैंने कहा कि उनको बधाई।
जो आप, जो आपके बारे में उनके नहीं नहीं जो आरोप जो आ
मैं आपसे ये कह रहा हूं, आप मेरा उनसे अलायंस, आप मेरा अलायंस करा दो राजीव भाई उनसे, मुझे कम सीटें दिलवा के मुझे अलायंस करा दो उनसे, मैं तो नहीं चाहता टूटो, आप करा दो
अच्छा, बहन जी ने अभी देश में सारी पार्टियां परेशान है अलायंस करने के, वो अकेले ही मुझे लगता है देश में सबसे पहले ऐलान उन्होंने कर दिया था हम अकेले लड़ेंगे।
जी।
जब बीच में चर्चा लगी कि नहीं कुछ इधर उधर हो सकता है, तीन दिन पहले फिर उन्होंने कहा कि हमारा फैसला अटल है। जब वो बड़े बड़ों को नहीं पूछ रही तो चंद्रशेखर को आपको लगता है बहन जी कभी?
फिर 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 इस बात की क्या जरूरत है ये कहने की कि भाई वोट काट रहे हैं? जनता स्वतंत्र है भाई, मैं भी स्वतंत्र हूँ, आप भी स्वतंत्र। दूसरी बात, आज के समय में कोई कारोबारी, कोई उद्योगपति, कोई पैसे वाला राजनीति नहीं कर, कर सकता। भारतीय जनता पार्टी ने रास्ते बंद कर दिए हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का नेता कितना पैसे वाला और सीबीआईडी इनकम टैक्स के छापे उन्हीं पे पड़ते हैं, विपक्ष के लोगों पे। और फिर मैं आपसे कह रहा हूं, ये जो चुनाव है ना 2024 का, राष्ट्र को बचाने का चुनाव है। देश के बच्चे बच्चे से गांव में जाके पूछो, महिलाओं से, हर आदमी कह रहा है। अभी देखो सीए पे अभी कल ऑर्डर आया, क्यों आया आपको पता है? मैं आपको बताता हूं। परसों इनके एक नेता ने बयान दिया कि भाई हमें 400 सीट चाहिए संविधान बदलने के लिए। जब हमने उस पर चर्चा कराई तो ये डर गए भाजपा के लोग। इन्होंने सोचा इस बात से ध्यान हटाओ, जो मुद्दे आज इलेक्ट्रल बॉन्ड और तमाम तरह की चीजें चल रही है, ये ध्यान हटाने के लिए सब चीजें कर रहे हैं। क्या जरूरत है अगर भाजपा इतनी ताकतवर है?
लेकिन ये कानून तो कानून तो बन चुका, संसद से पास है, नोटिफिकेशन की बात थी, उन्होंने चुनाव के पहले कर दिया।
भाई आप एब्सोल्यूट मेजोरिटी में हो, कर दो। 4 साल क्यों लग गए फिर आपको? अब चुनाव के समय क्यों याद आई आपको?
नहीं, हम कह रहे हैं अगर पार्लियामेंट में पेश किया था, पास करा लिया, कानून बन गया, नोटिफिकेशन को उन्होंने एक्सटेंड किया, और अगर मैं कहता हूं चुनाव के समय ही अगर उन्होंने नोटिफाई कर दिया तो इसमें क्या है, उन्होंने उनका वादा था उन्नीस में किया था, चौबीस में पूरा कर दिया।
हम्म ये ये लोकतांत्रिक भारत है, जन भावनाओं का सम्मान करना हर पार्टी की जिम्मेदारी है। आप ये सोचो कि सैंतीस परसेंट वोट मिल गया तो आप मालिक हो गए देश के, गलतफहमी है। जनसत्ता आती जाती रहती है, आप पे भी नहीं रहेगी सदा। जब जो कुर्सी बैठ के सोच रहे हो कि सदैव रहेगी, आपको भी याद रखना चाहिए कि तिरसठ परसेंट लोग आपके खिलाफ है। जिस दिन ये जनता खड़ी हो जाएगी तानाशाही उस दिन खत्म हो जाएगी। और फिर आप मेरी बात को समझिए, लोकतंत्र का मतलब ये है कि जनता द्वारा जनता का शासन। आप ये बताओ, कोई कानून बनाते हुए कोई भी सरकार जनता से पूछती है क्या? ये जो नौजवान बच्चे बैठे हैं,
ये जो पार्लियामेंट में बैठे हैं, ये जो असेंबली में बैठे हैं, जनता ने इन्हें चुन के भेजा है ना, जनता ही ने इन्हें भेजा, यही कानून बना रहे हैं।
ये
अब हर चीज के लिए जनमत संग्रह होगा, कानून बनाने।
ये पाले भी बदल लेते हैं। आपने देखा नहीं राज्यसभा में कैसे जाके भाजपा को वोट दे गया? ये पाले बदल लेते इनके, तो इसका मतलब जनता वोट दे के भरोसा कर गलती करती है क्या?
तो फिर तरीका संविधान में यही लिखा है, तो यही यही तर...
मैं फिर आपसे यही कह रहा हूं ना कि ये तानाशाही जनता देखती है, वोट की चोट से जनता जवाब देती है।
नहीं, आप तानाशाही कहते हो, लेकिन जब आप चुनाव में जा रहे हो, अभी डेढ़ साल पहले जमानत, आपकी खुद जमानत जब्त हो गई 2022 में और bjp 275 सीटें पार कर गई, तो ये उसे जन समर्थन के, उसे जन समर्थन मिल रहा है और उसे ये अधिकार मिल रहा है कि लोगों के समर्थन से वो फैसले ले सके जो फैसले उसके एजेंडा में है, और जब वो लेती है तो आप उसको कहते हो कि तानाशाही है।
यस, जब जब तो हमने जनसमर्थन चंडीगढ़ में भी देखा, आपने भी देखा ऑन कैमरा। मसीह साहब ने कितना जनसमर्थन जुटाया, आपने देखा नहीं? आठ वोट कैसे गलत हो जाती है। और फिर अभी ईवीएम पे भी बहस चल रही है देश में, बहुत सारी चीजें। और मैं तो कह रहा हूं विपक्ष की गलती है, मैं सरकार को कह नहीं रहा। भाजपा अगर सत्ता में बैठ के आरक्षण नहीं खत्म करेगी, गरीबों, किसानों, दलितों, पिछड़ों को लाठियां नहीं मारेगी, मुसलमानों को यहाँ दिल्ली में जूते से नहीं पिटवाएगी, तो करेगी क्या भाजपा? ये तो भाजपा का काम है। भाजपा की पॉलिसी देखो ना आप, गोलकर से लेके तमाम लोगों की बातें आप सुन लो, वो तो कहते हैं शुरू में इनको वोट का अधिकार होना ही नहीं चाहिए।
अच्छा चंद्रशेखर जी, आप इतना सक्रिय रहते हो और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी बहुत सक्रिय रहते हो, आप मुझे बताइए, मैं भी 25 सालों से bsp और समाजवादी पार्टी को कवर कर रहा हूं, काशीराम और मुलायम सिंह के जमाने से।
जी
मैं सपने में भी नहीं सोच सकता था कि उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में bsp को एक सीट मिलेगी। वो भी मैं रोज कहता हूं कि वो सीट bsp को नहीं मिली, वो सीट उमाशंकर सिंह ने जीती, जो कि विधायक हैं रसड़ा के, अपने वो अपनी ताकत से उन्होंने जीती। तो आपको क्या लगता है कि ये 403 विधानसभा सीटों में शून्य, मैं शून्य मानता हूं bsp को, शून्य पर उसके सिमटने के कारण क्या है? पहली बात। और दूसरी बात, यही बात 2014 में जब हुई लोकसभा चुनाव में, तब भी bsp को शून्य सीटें मिली। आप इसको किस तरीके से देखते हो, कारण क्या है?
भाई, आप मुझे जो है ना, मुझसे उस चीज का जवाब मांग रहे हैं जिस लड़ाई में मैं हुई नहीं। देखो, जब तक मैंने bsp का काम किया 2017 तक, तब तक मैं bsp के लिए कह सकता था। मैं आपको एक घटना सुनाता हूं। मैंने 2007 से 12 की सरकार में जब bsp नेताओं की नहीं किसी मुद्दों पे कहा तो उन्होंने कहा हल्ला मत मचाओ, सरकार बदनाम हो जाएगी। और जब 2012 के बाद सरकार चली गई तब मैंने उनसे कहा तो उन्होंने कहा अब हमारी सरकार नहीं है। आप ये समझो, लोकतंत्र में कोई राजा नहीं होता है।
जनता चुन के भेजती है आपको काम करने के लिए। जैसे आज अधिकारी कर्मचारी अपने आप को मालिक समझ रहे हैं, ऐसे नेता भी मालिक समझते हैं। जिस ने जनता ने वोट दी वो ताकतवर है। जब तक हम जनता को मालिक मानेंगे तब तक हमारे अंदर अहंकार नहीं आएगा। जब अहंकार आता है तो बड़े अच्छे अच्छों के दिमाग ठीक हो जाते हैं। और फिर रही बात है, एक जाति से, एक समुदाय से आप नहीं जीत सकते चुनाव। पहले मान्यवर काशीराम साहब की जो रणनीति थी, जो उनकी पॉलिसी थी, आज भारतीय जनता पार्टी उस पर काम कर रही है। दलित पिछड़े वर्ग के लोगों को हिस्सेदारी दे रही है, उनके मुखौटे बना बना के उनको कुर्सियों पर बिठा रही है। अभी देखिए हरियाणा में नायब सिंह क्यों बदल दिया आपने? आप तो कहते थे बहुत अच्छे चीफ मिनिस्टर थे, क्यों बदले आपने? क्योंकि उनको चुनाव में वोटों को साधना है। भारत में जाति है जो कभी जाने वाली नहीं है। अभी हम जातिविहीन समाज की बात करते हैं, कोई नहीं कर सकता, किसी पार्टी के एजेंडे में नहीं है कि जातिविहीन समाज बने। एक प्रक्रिया से आदमी पैदा होता है तो फिर वो छोटा बड़ा कैसे हो सकता है? एक, एक बड़े संत हुए सदगुरु रविदास जी महाराज, उन्होंने कहा रविदास जन्म के कारण होत ना कोई नीच, नर को नीच कर डारी ओछे कर्म की प्रीत। जो ओछा कर्म करेगा वो नीच हो सकता है, जन्म के कारण नहीं हो सकता। लेकिन भारत में क्या है कि भारत में जन्म के आधार पर आप नीच हो जाते हैं, आपको मंदिर जाने की, घोड़ी चढ़ने की आजादी खत्म हो जाती है। ये जुल्म कब तक सहेंगे बताओ? तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं, उन्होंने जो कार्य किए, जनता का विश्वास खत्म हो गया। जनता उनको देखती है भाई ये काम तो करते नहीं, चुनाव में वोट मांगने आते हैं। हमारे यहाँ कहते हैं तीन तरह के नेता होते हैं, एक नकली, एक फसली, एक असली। नकली वो जो जबरदस्ती जनता पे थोपा जाता है, फसली वो जो चुनाव के समय आता है फसल काट के और चला जाता है, जैसी राजनीति अब बहुजन समाज पार्टी कर रही है। और असली वो जो 24 घंटे 7 दिन जनता के बीच में रहता है। हमें डर से नहीं, हमें डट के वोट करके अपनी हिस्सेदारी सुनिश्चित करनी चाहिए। बाबा साहब ने कहा political power is the master key. राजनीतिक सत्ता है वो चाबी जो आपकी सारी समस्या का हल कर देगी। इसलिए हम सत्ता की तरफ जा रहे हैं, इसलिए हमने पार्टी बनाई कि हमारे लोगों पर समस्या बहुत है, हल नहीं हो रहा है। और उन्होंने ये भी कहा राजनीति में हिस्सेदारी नहीं करोगे सबसे बड़ा नुकसान ये होगा कि अयोग्य लोग आपके ऊपर शासन करेंगे। जिनको घर चलाना नहीं आता वो देश चला रहे हैं। हम अपने आप जानते हैं देश कैसे चलेगा और हम इसको काम को कर रहे हैं। जन समर्थन हासिल करेंगे, भाईचारा बना के लोगों को तैयार करेंगे और ये दिन बदलेंगे, आप याद रखना। वक्त बदलते देर नहीं लगती।
देखिए चंद्रशेखर जी, आप भी ये अच्छी तरह से जानते हो कि इस देश में और उत्तर प्रदेश में bsp का जो आधार है, bsp के पास जो काडर है, वो काडर खड़ा करने में अभी आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। खड़ा हो पाएगा कि नहीं ये भी अभी बड़ा सवाल है। दूसरी बात, आप युवा के तौर पर bsp ने अपना एक युवा उत्तराधिकारी बहन जी ने बनाई दिया है, तो आपके पास वो काडर, क्योंकि अगर आप bsp का, आप जानते ही हैं सब, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, आप bsp का उत्थान देखें तो उनके संघर्ष के बाद लगातार वो चुनाव भी जीतते रहे, एक आध शुरुआती हारने के बाद, और इसके बाद वो सत्ता में भी आए। कोई भी राजनीतिक दल या नेता बहुत दिनों तक विपक्ष में रहकर कितनी देर, कितनी दिन की राजनीति कर सकता है आज के मौजूदा हालात में?
ज़्यादा लंबे समय नहीं करता। यही तो आप बता रहे हैं कि वो सत्ता में भी आए, उनका कैडर भी है और सत्ता चले भी है। कितने साल हो गए? 2012 से 12 साल हो गए। तो कब तक समाज उनसे उम्मीद करता रहेगा? देखिए, अगर राजीव भाई कभी बीमार हो जाएं और जिस डॉक्टर से दवाई लेने जाएं उस डॉक्टर से बार बार जाने के बाद आराम ना लगे तो फिर राजीव भाई क्या करेंगे बताओ?
डॉक्टर चेंज करेंगे।
देखो ऑडियंस बता रही है कि डॉक्टर चेंज करेंगे।
नहीं नहीं,
अब आप समझो ना, जनता जो जिन उम्मीदों के लिए बहुजन समाज पार्टी को लोग वोट देते थे वो उम्मीदें कम खत्म हो गई, इसलिए अब डॉक्टर बदल Chandrashekhar Azad के साथ।
तो वो उम्मीदें किधर गई?
तभी तो आपने देखा इतने कम समय में, और आप कैडर की बात कर रहे हैं, अब से पचास साल पहले दिल्ली आने के लिए छुटमलपुर से जहां मैं पैदा हुआ हूं, साधन जो थे यातायात के वो इतने सीमित थे कि एक दो दो दिन लग जाते थे, और अब दो घंटे में आ जाता है आदमी, तीन घंटे में आ जाता है। इसका मतलब समझते हैं आप, उस समय हमारे पास, हम इतने पढ़े लिखे नहीं थे, इतने साधन संसाधन नहीं थे,
आप तो मध्य प्रदेश और राजस्थान में हेलीकॉप्टर से घूम रहे थे, बहुत लोग कह रहे थे कि चंद्रशेखर को कहां से पैसा आ रहा है।
तकलीफ हुई क्या?
मुझे नहीं, मैं तो आप हेलीकॉप्टर क्या जेट से,
आप तो भाई हैं, मगर मैं पूछ रहा हूं किसी को तक, किसी ने कहा आपसे कि तकलीफ है क्या?
लेकिन देखो आपको पता चला होगा
मैं मैं समझाता हूं इस बात को। देखो, पहली बात, जैसे आपने कहा बसपा एक सीट पे है, उस बात को समझा देता हूं। मैं सारी सीटों पे नहीं लड़ा कि मेरी वजह से वोट कट गया और मुझे समाज ने वोट भी दिया। मेरे तो मुंह पे समाज ने कहा इस बार हम बहन जी को आखिरी बार देख रहे हैं, इस बार उनका साथ देंगे, अगली बार आपका देंगे, बाईस के चुनाव में।
24 में।
ठीक है, अब आगे इसको हेलीकॉप्टर वाली बात पे आता हूं। जब मेरे ऊपर गोली चली, किसी नेता को तकलीफ नहीं हुई, उन लोगों के अलावा जिन लोगों ने मुझे सींच के यहां तक बढ़ा के एक एक पैसा जोड़ के। अब प्रधानमंत्री की इलेक्शन है, अब चुनाव अनाउंस होने वाला है, एक डेढ़ एक पैंतालीस दिन में या सैंतालीस दिन में चुनाव होगा, तो मुझे भी अपनी पार्टी के लोगों को प्रचार करने जाना है। तो ऐसा तो नहीं कि चुनाव आयोग मुझसे कहेगा चंद्रशेखर आपकी आय कम है, आप पे साधन कम है, आप पे हेलीकॉप्टर नहीं है, तो आप तीन महीने तक प्रचार कर लो, आपका रिजल्ट हम बाद में निकाल देंगे, ऐसा तो नहीं करेगा ना। मोदी जी तो अपना प्लेन लेके चले जाएंगे, मोदी जी के बीस नेता लेके चले जाएंगे, तो चंद्रशेखर क्या करेगा? तो हमारे साथी एक एक पैसा जुटा के, मैं केतली लेके जाता हूँ मैदान में, और एक एक पैसा लेके लोगों से मांग के उम्मीद करके कि भाई हमें मदद करो, उस पैसे को लाके पार्टी के झंडे खरीदवा के भेजता हूँ अगले दिन। मैं ये बात आपको इसलिए कह रहा हूँ कि चुनाव आयोग मुझे भी उतना ही समय देगा जितना मोदी जी को देगा, जितना और पार्टियों को देगा। तो चंद्रशेखर क्या करेगा? चंद्रशेखर बैठ कर तमाशा देखे? चंद्रशेखर इतना ट्रेन से जाएगा, इतना तो शाम हो जाएगी, रैली खत्म हो जाएगी। तो अब वो छोटे छोटे लोगों ने, गरीब लोग जो अपनी जिंदगी में बदलाव चाहते हैं, परिवर्तन चाहते हैं, उन्होंने साधन भी इकट्ठा किए हैं और पहले भी दिए, अपने जो पिछला आंदोलन था उसको भी दिया, अब इसको भी दे रहे हैं। हमारे बहुत सारे कर्मचारी I S I P S जो मुझे मदद कराते हैं, साधन देते हैं कि भाई चलो आप आंदोलन चलाओ, क्योंकि हम यहाँ बहुत दिनों से बैठे हैं, हमें कोई पूछ नहीं रहा है। अधिकारी कर्मचारी होते हैं हमारे साथ जातिगत अत्याचार होते हैं और हमें पोस्टिंग नहीं मिलती।
अच्छा देखिए, इस देश में इस वक्त 2024 के लिए जो माहौल बन रहा है उसमें धीरे धीरे ऐसा लग रहा है कि सारे राज्यों में आमने सामने की टक्कर होगी। अगर आप पश्चिम बंगाल में देखें, बयालीस सीटों पर ममता ने कह दिया, और इंडिया गठबंधन और एनडीए में बिहार में होगा। अखिलेश यादव ने भी एक गठबंधन बना लिया है, और कहीं-कहीं तीसरे दल भी लड़ रहे हैं चुनाव, जिसमें सबसे मजबूत तीसरा दल bsp उत्तर प्रदेश में माना जाता है। बहन जी ने अभी तक, अभी आज एक दोपहर में खबर आ रही थी सूत्रों के मुताबिक दो टिकट तीन टिकट, टिकटों का बंटवारा नहीं किया है। आपको याद होगा, मुझे तो मालूम है अच्छे से, पिछले विधानसभा चुनाव में उन्होंने टिकट दे दे करके बहुत टिकट काटे और लेट टिकट दिए, सबसे लेट। आ, इस बार भी ये कहा जा रहा है कि जिसे bsp और जिसे bjp और इंडिया में टिकट नहीं मिलेगा, बहन जी उसके लिए रास्ता खोल सकती हैं। तो आपको क्या लगता है कि जिस पार्टी को सबसे लीड करना चाहिए था, जो कई लोग bsp के ऊपर भी bjp की बी टीम होने का आरोप लगाते हैं, जैसे आप पर लगाते हैं कि आप बहन जी का नुकसान करते हैं bjp के फायदे के लिए, ऐसा ही आरोप bsp पे भी लोग लगाते हैं कि वो bjp को फायदा पहुंचाती।
आप ये कहना चाहते हैं कि मुझे राजनीतिक काम बंद करके घर में जाके फिर से जो मेहनत मजदूरी करनी चाहिए?
नहीं नहीं, आप करिए, मैं कह रहा हूं आरोप जो आप
क्या संविधान मुझे कोई अधिकार नहीं देता है कि मैं एक पढ़ा लिखा व्यक्ति होकर राजनीति करके अपने समुदाय के हितों की रक्षा करूं? आप बताओ, जब मेरे ऊपर गोली चली, किसी नेता ने किसी भी सदन में आवाज उठाई क्या? जब मेरे जैसे व्यक्ति के लिए आवाज नहीं उठेगी तो गांव में रहने वाले दलित किसान के लिए आवाज उठ जाएगी? ये उत्तर प्रदेश है, आपने देखा चार दिन पहले दो बच्चा लटकी हुई थी और उनके पिता पे दबाव बना कानपुर में, उस, उसके पिता ने भी सुसाइड कर लिया।
आत्महत्या कर,
इससे बुरा क्या होगा उत्तर प्रदेश में? और हम कहते हैं देवियों की तरफ पूछते हैं, कौन सी देवी की तरफ पूछते हैं जहां बहन बेटियां सेफ नहीं है? पुलिस ने लाठियां चलाई रामपुर मिलक में, हापुड़ में लाठियां चलाई, कौन दे रहा है उनको छूट?
आप हमारे उस सवाल का जवाब देंगे कि जो bjp की बी टीम bsp का आरोप लगता है, आपको ऐसा लगता है?
देखो, मैं किसी को नहीं कहता कोई आरोप के लगा, जब कोई काम करेगा तो आरोप तो लगेगा। देखो ये तो नेचुरल है।
क्या क्या किया, ऐसा क्या किया कि आरोप लगेगा?
देखो ऐसा है, जिन लोगों को काम पसंद नहीं आता वो आरोप लगाते हैं। सभी दलों को अपनी अपनी छूट है कि वो अपने प्रत्याशी को लड़ाएं, सभी को। और रही बात उनकी, उनको जो करना है, मैं तो उनके लिए दीर्घायु होने की कामना करता हूँ, वो स्वस्थ रहें, उनके लिए बहुत सारी मंगल कामना, वो हमारी बड़ी हैं। मैं तो चाहता हूँ कि मुझे कामयाब होते देखें, उनका आशीर्वाद मुझे ऐसे मिलता रहे। आप मेरा झगड़ा मत कराओ भाई प्लीज।
नहीं आ, नहीं बात नहीं, अब मैं ये जानना चाहता हूं, आप उनके साथ काम करते रहे तो और वहां से जो आपकी राजनीतिक ट्रेनिंग मिली, तो फिर ऐसा क्या हुआ कि आपको लगा कि जो पार्टी बहुजन का सबसे बड़ा मूवमेंट चला के वहां तक पहुंची थी, फिर आपने छोड़ने का फैसला कर दिया?
जी जी नहीं, उन्होंने मुझे निकाला। जब मैं जेल गया 2017 में, उन्होंने मेरे ऊपर आरोप लगा के मुझे निकाला कि इससे हमारा कोई मतलब नहीं है। और देखो, एक नौजवान होने के नाते मेरी ये जिम्मेदारी है, मैंने बहुत प्रयास किया कि हम मिलकर काम कर लें, लेकिन मैं ये भी नहीं दिखाना चाहता कि नौजवानों में हिम्मत नहीं होती। मैं शहीद आजम भगत सिंह को मानने वाला हूँ, शहीद शहीद उधम सिंह को मानने वाला व्यक्ति हूँ। मैं ये भी नहीं बताना दिख, महसूस कराना चाहता कि नौजवानों में हिम्मत नहीं होती। अगर हमें हिम्मत होगी तो हम करके दिखाएंगे। तो जब आपने गेट बंद कर लिया तो फिर मैं कैसे घुस सकता हूँ? उन मैंने बहुत प्रयास किया हम जुड़ के काम कर लें, जितना कर सकता था।
आप तो रितेश पांडे की तरह बोल रहे हैं, अंबेडकर नगर के सांसद, इस्तीफा दे के bjp में जाना था, कह रहे थे बहन जी हमको बुला ही नहीं रही, कभी संपर्क में ही नहीं है, और दिया इस्तीफा, दो घंटे बाद bjp में चले गए और उनको अंबेडकर नगर से टिकट दे दिया bjp ने तुरंत।
ऑन कैमरा मैं
देखो, एक बात तो आप मानोगे कि bsp ने तमाम लोगों को मौके दिए नेता बनने का, एमपी बनने का, एमएलए बनने का, लेकिन जब वो नेता बन गए तो उन्होंने bsp को छोड़ दिया।
एमपी एमएलए नेता नहीं होते राजीव भाई। मैं कहाँ एमपी एमएलए हूँ? मैं तो आपके यहाँ बैठा हूँ। ये मेन स्ट्रीम मीडिया है, पूरे भारत के लोग इसको देख रहे हैं। एमपी एमएलए नेता नहीं होता, नेता बहुत नेता होता है जो समाज जिसके साथ इसकी स्वीकारता होती है, जिसके साथ समाज खड़ा होता है। मैं तो एमपी एमएलए होने के ना होने के बावजूद भी हर लड़ाई को लड़ता हूँ। मैं आपसे ये कह रहा हूँ, मुझे उनसे कोई शिकायत नहीं। अच्छा, वही कब तक सेवा करती रहेंगी? अब कुछ सेवा बेटे को भी कर लेने दो ना। जितनी सेवा उन्होंने करनी थी कर ली।
तो भतीजा
देखो, हमारे समाज ने, जो बहुजन समाज, एक पेड़ लगाया, छोटा पेड़ था, काशीराम जी के नेतृत्व में बड़ा किया, बड़ा हो गया तो उसने छांव दी, फल दिया, सुरक्षा की समाज की।
भतीज
अब वो पेड़, हर चीज की एक उम्र होती है, अब वो पेड़ सूख गया है, अब ना वो समाज को फल दे रहा, ना छांव दे रहा, ना सुरक्षा कर रहा, तो समाज क्या करेगा बताओ?
मैं कह रहा हूं कि आपको azad samaj party का लोकसभा का टिकट नगीना से ज्यादा सेफ लगता है या bsp का?
जनता तय करेगी। पिछली बार वहां एमपी कौन है, कौन सी पार्टी का आपको पता? आप माहौल चेक करने आना तो वो <laughs> है, वो बहुजन समाज पार्टी के हैं।
बहुजन समाज के। देखिए, नगीना ऐसी सीट है जो 2009 में समाजवादी पार्टी ने जीती, 14 में bjp ने जीती, 19 में bsp ने जीती और गठबंधन के साथ जीती।
जी जी जी, ठीक है, ठीक है,
और गठबंधन जब हुआ तो बहन जी ने बहुत ही, इसमें तो मानना पड़ेगा कि उसमें वो अखिलेश यादव से चार कदम आगे बढ़ के जितनी अच्छी सीटें थी वो बहन जी ने ली, गाजीपुर ली, अंबेडकर नगर ली गई, आ?
ये अच्छी राजनीति, अच्छी राजनीति, कुशल राजनीति के हैं वो, ये उन्होंने दर्शाया।
हाँ हाँ, और जीरो से वो दस पे गई, अखिलेश जहां थे वहीं रह गए।
यस यस, मैंने बहुत कुछ सीखा उनसे। देखिए आप, इसका मतलब आपकी इस बात से स्पष्ट हुआ किसी पार्टी की वो पेटेंट सीट तो नहीं है कि नौ में वो समाजवादी भी थी, चौदह में वो भाजपा पे थी, उन्नीस में अलायंस पे इनके पास आई। तो जनता, वहां की जनता जो है ना, भरोसा करती है, विश्वास करती है कि भाई ये आदमी हमारे बात करेगा।
तो मैं कह रहा हूं कि उस बेल्ट में bsp का बहुत अच्छा बेस है, आप ये मानते हैं, तो bsp कैंडिडेट आपके खिलाफ देगी?
कितनी विधानसभा सीटें bsp की वहां भी?
नहीं, विधानसभा में तो एक ही सीट है, तो उसमें क्या बात है।
<laughs> तो, तो फिर आप फिर भी समझो, था था अब नहीं। अब जनता वहां नया विकल्प चाहती है chandrashekhar azad के रूप में। हमने मेहनत की है और बहुत मेहनत की है। आप मेरी बात को याद रखना, आप देखना जाके माहौल क्या में आपका दिल खुश हो जाएगा, आपको एहसास होगा गरीब भी आगे बढ़ सकता है। बाबा साहब ने जो संविधान में वोट की ताकत दी थी
चंद्रशेखर जी, अभी मुझे पता चला है कि भारतीय जनता पार्टी की लोकसभा टिकटों के बंटवारे की जो बैठक हुई थी सीईसी, उसमें आ, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने कहा कि श्री राम लल्ला का आशीर्वाद रहेगा तो 80 में 80 जीतेंगे।
जी,
आप ये बताइए कि जो उत्तर प्रदेश की हवा अभी चल रही है उसमें आप समेत इंडिया गठबंधन कहां खड़ा है? और श्री राम लल्ला की प्राण प्रतिष्ठा और उससे के बाद से उपजी भावनाओं का की काट क्या है आपके पास?
मैं भाजपा ने खरीद लिया श्री राम जी को, है?
खरीद लिया या डरा दिया सीबीआई इनकम टैक्स द्वारा। फिर मैं कह रहा हूं ये आस्था का विषय है और हर व्यक्ति की अपनी अपनी आस्था है। वो नास्तिक लोग भी हैं, ये भारत का संविधान इजाजत देता है सबको। मैं आपसे फिर कह रहा हूं, एक लोगों ने, लोगों हर गांव में मंदिर है, लोग जाते हैं मंदिर में पूजा अर्चना करते हैं, सारे काम करते हैं, लेकिन वो उनको रोटी भी तो चाहिए, रोजगार भी तो चाहिए। महंगाई में जो कमर तोड़ रहे हो, साढ़े तीन सौ का सिलेंडर साढ़े ग्यारह सौ का, इसका जवाब भी तो देना पड़ेगा। एक सौ बीस तीस रुपए का आने वाला बिजली का बिल छह सौ रुपए का, इसका जवाब भी तो देना पड़ेगा। और बीस रुपए की दवाई सौ रुपए की, इसका जवाब भी तो देना पड़ेगा। पेंशन दिखाते हो पाँच सौ रुपये महिलाओं को, वृद्धा विकलांग और विधवा पेंशन पाँच सौ रुपये में क्या आता है? जूता नहीं आता एक सही तरह का। कैसे मजाक करते हो गरीबों से, टैक्स लेते हो पूरा और दो सौ रुपए का राशन देके उनकी वोट को खरीदने के बारे में सोचते हो।
अच्छा, अब आप ये बताओ, श्री राम लल्ला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद तुलसीदास के नाम पर एयरपोर्ट नहीं बनाया bjp ने, वाल्मीकि एयरपोर्ट बनाया।
जी कहाँ,
और अयोध्या में
किस नाम से?
महर्षि वाल्मीकि।
हाँ, अब अब वाल्मीकि समाज की जिंदगी में कोई
आप अब सुनिए, जब इस बार जो मेरे पास वो आदेश की कॉपी भी आप कहेंगे तो दिखा दूंगा, इस बार योगी सरकार ने जो चौदह दिन का कार्यक्रम रखा था पूजा पाठ का, उसमें वाल्मीकि मंदिरों में भी आ, ढोल कीर्तन इस सब इस तरह की बात की थी। और ये शौचालय देके, ये अनाज देके, ये घर देके, जमीन पर योजनाओं को क्रियान्वित करके लाभार्थियों का एक बड़ा बेस जिस समाज की आप राजनीति करते हो उसमें bjp ने बना लिया, इससे इनकार करते हैं आप?
आप जानना चाहते हैं? पहले वाल्मीकि समाज पे सुन लीजिए। सफाई का काम करने गटर में उतरते हैं आज भी, आज भी महिला हाथ से उठाते हैं। तो क्या ये एयरपोर्ट का नाम बनने से क्या उनकी जिंदगी बदल गई? आज भी उनके बच्चे सीवर में उतरते हैं, आज भी उनको सात हजार, नौ हजार, ग्यारह हजार रुपये काम करना पड़ता है। कभी उनकी जिंदगी के बारे में सोचा प्राइम मिनिस्टर ने? कभी ये सोचा कि उनकी सरकारी नौकरियां जो संविधान ने दी थी कि समान काम समान वेतन और कोई भी काम जो दैनिक होगा वो ठेकेदारी पर नहीं होगा, उसको बदल दिया, कभी उनके बारे में भी सोचा? चुनाव के समय आके हमारे घर खाना खाते हो, चुनाव के समय आके हमारे पैर दबाते हो, चुनाव के समय हमारे बीच में बैठते हो, बेवकूफ मानते हो। पढ़ लिख लिए अब दलित समाज के लोग, अब बेवकूफ नहीं रहे। ऐसा इलाज किया। अच्छा, वो हाथरस की बेटी भी तो उनसे थी जिस अपराधियों को बचाने के लिए भाजपा ने पूरे जोड़ लगा दिए। और हमारे वो थे वो उस समय के जो पुलिस के अधिकारी जिन्होंने कह दिया रेप ही नहीं हुआ, अपने मन से जो सब कुछ वो कर दिया, सब देखा जनता ने, कोई जनता बेवकूफ नहीं। अब आप बात करो राशन की और शौचालय की, पिछहत्तर साल में इस देश में अभी भी गांव में जाके देखो कच्चे मकान है लोगों के, आज भी मकानों में प्लस्तर नहीं हुआ। ये और किसके पैसे से दे रहे हैं? मोदी जी घर से ला रहे हैं क्या? या अडानी साहब की जेब से आ रहा? किसकी जेब से आ रहा है? सारा पैसा जनता के टैक्स का है। हमारे टैक्स का पैसा हमारे ऊपर लगाना कौन सा एहसान करना है? हम जितना टैक्स देते हैं अगर वो उतना उस टैक्स का पैसा हमारे ऊपर लगा दे तो शायद जिंदगी बदल जाए। आप बताओ, प्रमोशन इन रिजर्वेशन सर, क्यों नहीं दे रही bjp सरकार जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा देना है? क्यों नहीं देना चाहती? क्यों सर आरक्षण, आप आरक्षण नहीं खत्म कर सकती भाजपा? मैं आपको बता रहा हूं, दो अप्रैल दो हजार अट्ठारह देखा है भाजपा ने कि दलित समाज सड़कों पर आकर आदिवासी समाज अपने हकों के लिए लड़ेगा, इसलिए लेटरल एंट्री गई।
इसलिए संविदा पे भर्ती की। और इसलिए राजीव भाई, इसलिए एक सेकंड, एक सेकंड, ये कंप्लीट करना है।
चंद्रशेखर जी, आपसे
इसलिए सारा सरकार सिस्टम बेच बेच के कोड़ियों के भाव अपने मित्रों को दे दिया कि कोई गरीब का बेटा आरक्षण की वजह से नौकरी नहीं लग पाए। दलित पिछड़े वर्ग के लोग सब देख रहे हैं, आदिवासी सब देख रहे हैं, हर चीज का हिसाब होगा।
चलिए ठीक है, जनता जो फैसला करेगी, 2024 का इलेक्शन अनाउंस होने वाला है, आप भी जा रहे हैं चुनाव में, हमारी तरफ से शुभकामनाएं आपको।
मैं
और अब इलेक्शन के बाद ही पता चलेगा कि जनता ने किसका साथ दिया।
मैं मुझे मुझे एक चीज आपके यहाँ जरूर रखनी है। मैं जो सड़क पे देखता हूँ, मैं नौजवान साथियों से और हर व्यक्ति से अपील करता हूँ, जब वो सड़क पे निकले तो हेलमेट जरूर लगाएं। बहुत लोगों की जान एक्सीडेंट में जा रही है, सीट बेल्ट जरूर लगाएं।
ये बहुत ही ये बहुत ही जरूरी बात है।
मैं आपको सच कह रहा हूं, बहुत लोगों की जान जा रही है। हम डर की वजह से लगाते हैं, पुलिस चालान ना काट दी, हमारी सुरक्षा है। हेलमेट पहना हो तो कई माँ जो है ना उनकी कोख सुनी नहीं होगी, कई बच्चे यतीम नहीं होंगे।
बिल्कुल, मैं आपकी इस बात से आंकड़ा भी देता हूं। देश में हर पांच मिनट पर एक व्यक्ति की सड़क दुर्घटना में मौत होती है और उसमें 80% लोग या तो कार में बेल्ट नहीं लगाए होते या आ, आ, बाइक पर टू व्हीलर्स पर आ, हेलमेट नहीं लगाए होते। तो चंद्रशेखर जी की बात में मैं अपने को शामिल करते हुए कहता हूं, ये सुरक्षा का मामला है, आपकी जिंदगी का मामला है, आ, इसको असुविधा के तौर पर न देखें। बहरहाल इस कार्यक्रम में, इस सेशन में इतना ही। नमस्कार।
Co-powered by.
राकेश मसाले, असली स्वाद बांटने से बढ़ता है। EaseMyTrip.com, भारत का ट्रैवल ऐप। एसोसिएट स्पॉन्सर, नजदीकी डीलर पर जाएं, UTL solar sun plus free पाने का मौका पाएं।
सर्वकॉन भरोसा 35 सालों का सर्वकॉन।
मॉडिश होम अप्लायंसेस, देश में बना देश का ब्रांड।
भाई जूपी पे लूडो खेलने के लिए भी टीम है क्या?
क्यों?
कितनी गोटी निकालनी है, कौन सी चाल चलनी है, ये सब खुद सोचता है।
मैं ना दिखता नहीं हूँ, लेकिन हूँ मैं बड़ा स्मार्ट। Come on bro.
लाल वाली काटो, लाल वाली।
दिमाग से खेलो इंडिया का अपना गेम। आज ही जूपी डॉट कॉम से ऐप डाउनलोड करो, खेलो और जीतो लाखों तक कैश।
इस खेल में आदत लगना या आर्थिक जोखिम संभव है। जिम्मेदारी से खेलें।
एक हाईवे जिसने महाराष्ट्र के दो सिरों को जोड़ा और गांव में भी समृद्धि की नींव रखी, उद्योग कृषि को बढ़ावा दिया। एक समुद्री पुल जो ग्रेटर मुंबई का चेहरा बदल रहा है। नवी मुंबई, पुणे, कोंकण को मुंबई के करीब ला रहा है और विकास का मार्ग प्रशस्त कर रहा है। मुंबई, नासिक, नागपुर।